बहुत ध्यान देने योग्य बातें अपना कीमती समय लगाकर ज़रूर सुनें। गर्मियों में अक्सर नाक से खून आने की समस्या होती है, जो पानी की कमी होने के कारण होती है। इसके लिए आप मिश्री का पानी पिएं, आपको लाभ मिलेगा। एक चम्मच शहद को पानी में घोलकर पीने से उल्टी आना रुक जाती है। यदि आप पेशाब में जलन से परेशान हैं तो उसके लिए तुलसी के पत्ते चबाएं, इससे पेशाब की जलन दूर होती है। सुबह देर से उठने वाले व्यक्ति का दिमाग कमज़ोर होता है। कोल्ड ड्रिंक और आइसक्रीम जैसी चीज़ों का सेवन कम से कम करें, यह आपके स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती है। नहाने से पहले एक केला खा लेने से बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। जो लोग अपने बालों में कंघी बहुत कम करते हैं, उनके बाल गिरने लगते हैं। दोपहर के खाने के बाद कुछ देर आराम करना और रात के खाने के बाद कुछ देर चहलकदमी करना सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। लाल मिर्च का ज़्यादा इस्तेमाल पेट को, आँखों को और दिमाग को नुकसान पहुंचाता है। बिना चीनी के नींबू पानी बनाकर पी लेने से सांस की बदबू दूर हो जाती है। बासी मुंह अंगूर खाने से दिमाग तेज हो जाता है। रोज़ाना आड़ू इस्तेमाल करने से पेट की चर्बी कम होना शुरू हो जाती है। बुढ़ापे में भी जवानी जैसी ताकत चाहते हो तो जवानी में आलू बुखारा खाया करो। खाली पेट दही खाने से खून बनता है। दांतों को कीड़े से बचाना चाहते हो तो नीम की दातुन कर लिया करो। ज़्यादा चीनी वाली चाय पीने वाले लोग जल्दी मोटापे का शिकार होते हैं। सिर का दर्द हो तो आंखें बंद करके लेट जाओ। आलू बुखारा खून की कमी को दूर करता है। जो ज़्यादा देर तक एक ही जगह पर बैठकर काम करते हैं, उनका दिमाग कमज़ोर हो जाता है। सोने वाले तकिए को बदलते रहा करें। तकिए को साफ रखें क्योंकि इससे चेहरे पर दाने निकल आते हैं। खाने के बाद एक केला खा लेने से खाना हजम हो जाता है। खाली पेट सुबह को दो भीगे हुए अखरोट खाने से बाल मजबूत होते हैं और चेहरे में चमक आ जाती है। खीरे का इस्तेमाल ज़्यादा करने वाले को सांस की बीमारी नहीं होती। दिमागी गर्मी की दिक्कत में तरबूज खा लिया करो, फ़ायदा होगा। पैदल तेज़ रफ्तार से चलने से गैस की प्रॉब्लम में कमी आती है, गैस की दिक्कत ख़त्म हो जाती है। रोज़ाना नींबू पानी इस्तेमाल करने से चर्बी कम हो जाती है। कद्दू के छिलके को चेहरे पर मसलने से चेहरे की झुर्रियाँ गायब होती हैं। जवानी में ज़्यादा मीठी चीज़ें इस्तेमाल करने से बुढ़ापे में बहरेपन की दिक्कत हो सकती है। अगर आप सोते वक्त ख्वाब नहीं देखते हैं तो जान लो आपका दिमाग ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा है।
जो औरतें अपने बालों में कद्दू का तेल लगाती हैं, उनका दिमाग तेज हो जाता है। जो लोग रोटी तेज़ी से खाने के आदी हों, उनको दिल की बीमारी हो सकती है। शुगर के मरीजों के लिए आलू बुखारा एक बेहतरीन फल है। आलू बुखारा हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। जिन लोगों को एलर्जी की प्रॉब्लम हो, वो कभी भी लस्सी का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि लस्सी पीने से एलर्जी और हो सकती है। बैठे बैठे आंखों से पानी निकलता हो तो पानी से कुल्ला करें और गुलाब का रस भी इस्तेमाल करें। चेहरे की झाइयाँ और दाग दूर करने के लिए नींबू का रस लगाया करो। छींक रोकने से दिमाग कमज़ोर होता है। भेड़ के दूध में शहद डालकर चेहरे की मसाज करने से चेहरा गोरा हो जाता है और चेहरे की झुर्रियाँ भी ख़त्म हो जाती हैं। सुबह खाली पेट पुदीने का पानी पीने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आएंगी। खाना खाने के फ़ौरन बाद सोने से बचें, इससे पेट की चर्बी बढ़ने लगेगी। खाना खाने के बाद थोड़ी सी अजवाइन पानी के साथ खाओ, मोटापा दूर हो जाएगा। ज़्यादा बर्फ़ का इस्तेमाल करने से हाजमा कमज़ोर हो जाता है। ज़्यादा चिकनाई वाली चीज़ें इस्तेमाल मत करो, इससे गले का इन्फेक्शन हो जाता है। खाना खाने के बाद एक लौंग खाने से तेजाबियत की दिक्कत नहीं होती। हफ्ते में दो बार इलायची खाने से सांस की बीमारी नहीं होती। मेथी दाने को भिगोकर इस्तेमाल करने से शुगर जड़ से ख़त्म हो जाती है। अगर आपके बाल ज़्यादा गिरते हैं तो सौंफ का इस्तेमाल किया करें, बाल मजबूत होंगे। अंगूर फेफड़ों के लिए निहायत फ़ायदेमंद है। ज़्यादा प्यास लगी हो तो पानी घूट घूट करके पीना चाहिए, एकदम हरगिज़ ना पिएं। चावलों का ज़्यादा इस्तेमाल मोटापे का सबब बनता है। खाना खाने के फ़ौरन बाद पानी पीने से आपका रंग सांवला हो सकता है। अगर आपका जिस्म ज़्यादातर ठंडा रहने लगे तो जान लो कि खून की कमी है। जोड़ों और घुटनों के दर्द में एलोवेरा खाने से बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। रोज़ाना खाने के साथ नींबू निचोड़ कर खा लें, आपका हाजमा सही हो जाएगा। चेहरे की झुर्रियाँ गायब करने के लिए नींबू का रस कुछ देर लगा लें, फिर धो लें। पका हुआ आम खा लेने से आपका रंग निखर जाएगा। प्लास्टिक के बर्तन में खाना खाने से कैंसर की बीमारी हो सकती है। इमली और आलू बुखारे का पानी इस्तेमाल करो, आपके चेहरे से कील मुहासे साफ हो जाएंगे और चर्बी पिघलेगी। गीली मिट्टी की खुशबू सूंघ लेने से सूंघने की ताकत सही रहती है। बकरी के दूध में चने भिगोकर खाने से स्किन टाइट रहती है। अगर सांस की तकलीफ़ हो तो एक हरी मिर्च खा लें, आराम आ जाएगा।
आम का अचार खाने के बाद पानी मत पिएं, आपको नज़ला जुकाम हो सकता है। दही के ऊपर वाला पानी जिगर को क्लीन करता है। दिन में एक गिलास ज़रूर पी लिया करें। पुदीने का रस पीने से हैजा ख़त्म हो जाता है। जिन लोगों का पाचन तंत्र कमज़ोर हो, उनको चाहिए कि वो ज़्यादा से ज़्यादा जामुन खाया करें। ठंडा पानी हार्ट अटैक का कारण बनता है। उबले हुए चावलों को फ्रिज में रखकर कई दिनों तक इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। इससे पेट खराब हो सकता है, डायरिया हो सकता है। साइकिल चलाने वाला व्यक्ति जल्दी बूढ़ा नहीं होता। कोई भी खट्टी चीज़ खाकर ऊपर से पानी पीने से हल्क में सूजन हो सकती है। नहाने के बाद कान में सरसों के तेल से भीगी रुई ज़रूर डाल लो, वरना धीरे धीरे सुनने की ताकत कम होती जाएगी। पानी कम पीने से होठ काले होते हैं। अगर किसी को जिगर की दिक्कत हो तो वो सेब खा लिया करें। अच्छे स्वास्थ्य के लिए हमेशा सात से आठ घंटे की नींद ज़रूर लें। गोलगप्पे और उसका पानी पीने से ब्लड प्रेशर बैलेंस रहता है। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना। आपका दिन शुभ व मंगलमय हो।